bhilai शहर के दीनदयालपुरम में बीती रात आक्रोश का माहौल देखने को मिला, क्योंकि यह पूरा इलाका बरसात के पानी से लबालब हो गया था और इसकी शिकायत वहां के रहवासियों ने कई बार शासन प्रशासन से की। शासन प्रशासन की उदासीनता की वजह से दीनदयालपुरम के रहवासी नरकीय जीवन जीने पर मजबूर हो गए हैं।
बीते एक दो दिन में हुई बारिश ने bhilai शहर में बने हुए पंडित दीनदयालपुरम कॉलोनी की पोल खोलकर रख दी और यहाँ के रहवासी जल भराव को लेकर काफ़ी आक्रोशित हैं, क्योंकि रहवासियों ने इसकी शिकायत शासन प्रशासन और आला अधिकारियों तक कर दी है, परंतु आज तक इसका कोई निवारण नहीं हुआ। बीते दिनों हुई झमाझम बारिश से एक बार पुनः यह क्षेत्र पानी में ऐसा डूबा मानो कॉलोनी तालाब के बीच में बनाई गई हो। बीती रात क्षेत्रवासियों का गुस्सा शासन प्रशासन पर इस कदर फूटा कि दीनदयालपुरम के लोगों ने हाईवे पर आकर चक्का जाम कर दिया, जिसके बाद पुलिस प्रशासन का अमला हरकत में आया और मान मनोवल और समझाइश का दौर शुरू हुआ। पुलिस द्वारा काफ़ी मशक्कत करने के बाद क्षेत्रवासी यहां से हटे और यातायात बहाल किया जा सका। यहां देखने वाली बात यह है कि हाउसिंग बोर्ड द्वारा बनाए गए इस कॉलोनी में प्राइवेट कॉलोनाइजर द्वारा अव्यवस्था फैला दी गई है, जिसकी शिकायत करने पर भी शासन इस कदर मौन है जैसे शासन प्रशासन और कॉलोनाइजर के बीच किसी प्रकार की मिलीभगत हो। कॉलोनी के रहवासियों ने अपनी पीड़ा मीडिया के समक्ष व्यक्त की है।
भराव की समस्या है, ये पहले भी हुआ करती थी, पर इस स्तर पर नहीं हुआ करती थी। और ये चीज़ जब हमने मार्च अप्रैल में देख ली थी कि ये जो कारण है इससे होने वाली परेशानी, हमने मार्च में आयुक्त को लेटर लगा दिया था। जब वहाँ से कुछ कार्रवाई नहीं हुई, किसी प्रकार का कुछ संज्ञान नहीं लिया गया, तो हमने जनदर्शन के माध्यम से कलेक्टर साहब पे भी लगाया कि ये गंभीर स्थिति बनेगी बारिश में, क्योंकि हमारी कॉलोनी रोड से भी चार फीट लगभग नीचे है। ये 2007-8 की कॉलोनी बनी हुई है और नालियाँ जो है बहुत छोटी है और जो मेन निकासी थी हाउसिंग बोर्ड द्वारा जो बनाई गई थी, उसमें किसी प्राइवेट कॉलोनी द्वारा अपनी मेन निकासी को ला के जोड़ दिया गया। अभी आप जाके देखेंगे तो जो मेन नेशनल हाईवे है उसके उस तरफ से जो कई सौ एकड़ जो खाली ज़मीन है उसका पानी और बाकी कॉलोनी का पानी पूरा आते हुए यहाँ घुस रहा है। नाली क्योंकि इधर छोटी है और जो नाली हाउसिंग बोर्ड की बनी हुई है उस उसमें इतना तेज़ फ्लो आ रहा है कि वो पानी पूरा बैक मार दे रहा है। आज मात्र आधे घंटे का पानी गिरा है। आप देखिए कि आधे घंटे के पानी के बाद भी पूरा पानी भरा हुआ है और लोगों के घर में डेढ़ डेढ़ फीट पानी है। सेवरेज का पानी पूरा रिटर्न मार रहा है, लोगों के घरों में बर्तन तैर रहे हैं। जब मार्च अप्रैल से इतनी गंभीर समस्या पे शिकायत कर रहे हैं, इस पर ध्यान नहीं देना, ये तो नगर निगम की लापरवाही है पूरी।
आज पंडित दीनदयालपुरम के लोगों ने अपनी नाराजगी व्यक्त करने के लिए चक्का जाम करने का फैसला लिया है। शासन प्रशासन ने अगर ऐसी शिकायतों पर ध्यान नहीं दिया तो कल ऐसे कई कॉलोनी के रहवासी और भी बड़े आंदोलन करने पर मजबूर हो सकते हैं। ग्रैंड ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.